सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल पोको की तरफ से, Poco M3, जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया पोको ने इंडिया के अंदर ग्यारह हज़ार का। तो इस वीडियो में मैं इस मोबाइल की Unboxing करके आपको बताऊंगा इस मोबाइल में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं ग्यारह हज़ार में Poco M3 के साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो दोस्तों जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें आपको पीछे की तरफ लगा हुआ मिल जाता है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, एक मिल जाता है कवर ट्रांसपेरेंट जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। मोबाइल मिलता है रैपर में, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बढ़िया हैं। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल मिल जाती है, तो टाइप सी केबल का सपोर्ट इसके अंदर आपको दिया गया है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है और एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है, तो चार्जर आपको फास्ट मिल जाता है काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ। तो दोस्तों ये सारा सामान आपको मिलता है Poco M3 के साथ ग्यारह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं, क्योंकि कवर भी है काफ़ी अच्छी क्वालिटी का, डेटा केबल भी आपको टाइप सी दी गई है और इसी के साथ दोस्तों चार्जर जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो आपको फास्ट मिल जाता है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इसके अंदर आपको डिज़ाइन मिल जाता है लेदर फिनिश में, जो आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। येलो टाइप का कलर आप देख सकते हैं, काफ़ी यूनिक कलर इसके अंदर आपको दिया गया है, जो बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। कैमरे के बराबर में आपको मिल जाती है काफ़ी बड़ी पोको की ब्रांडिंग कुछ इस तरीके से ब्लैक शेड में, जो बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। बाकी दोस्तों नीचे से आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन कुछ इस तरीके से दिया गया है। डिज़ाइन की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, तो स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं इसके बैक पैनल पे, तो डिज़ाइन की क्वालिटी भी अच्छी है और कलर भी इसका काफ़ी डिफरेंट मिल जाता है आपको। अक्सर ऐसे कलर्स देखने को नहीं मिलते स्मार्टफोन्स में। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो पीछे की तरफ इसमें आपको तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की जो परफॉर्मेंस है दोस्तों इसके अंदर वो रेट के हिसाब से आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इसका डिज़ाइन कैसा लगा ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे इसका डिज़ाइन मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी यूनिक डिज़ाइन है इसका। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है साढ़े छः इंच का। इसके अंदर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि एक I P S full H D plus display है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको full H D plus display मिल जाती है। ये खूबी इसमें काफ़ी बढ़िया दी गई है, अक्सर आपको ये खूबी देखने को नहीं मिलती इस रेंज के अंदर ज़्यादातर स्मार्टफोन्स में। इसके अलावा दोस्तों चलिए कर लेते हैं इसको स्टार्ट। मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस कैसा दिया गया है, अंदर से चलाने में ये मोबाइल कैसा लगता है। तो इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉअर दिया गया है, वैसे यूज़ इंटरफेस इसका काफ़ी अच्छा है, अंदर से चलाने में ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया लगता है। अब दोस्तों इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले की क्वालिटी दी गई है वो एक्चुअल में कैसी है, मैं आपको बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। तो डिज़ाइन जो है डिस्प्ले का वो इसके अंदर आपको नॉच वाला ही मिल जाता है और बैक साइड से जो येलो कलर है फ्रंट से भी आपको उसका शेड देखने को मिल जाता है साइडों से। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले की क्वालिटी दी गई है जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको इसके अंदर बहुत अच्छी दी गई है। कलर्स आप देख सकते हैं इसके डिस्प्ले के अंदर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं और ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर साइज़ में, डिज़ाइन में, इसी के साथ full H D plus display दी गई है। डिस्प्ले को लेकर इसके अंदर आपको सारी खूबियाँ बहुत बढ़िया ही दी गई हैं इसके रेट के हिसाब से। बाकी दोस्तों इस एंगल से भी आप इसका डिज़ाइन देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से लगता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। साइडों से डिज़ाइन कर्व्ड है, बैक साइड से तो ग्रिप करने में काफ़ी अच्छा लगता है। लेफ्ट साइड पर दी गई है सिम की ट्रे, जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये खूब इसके अंदर आपको मिल जाती है। साइडों से भी इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक दिया गया है इस तरफ। टाइप सी पोर्ट मिल जाता है इसके अंदर आपको। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स, उसी की ठीक नीचे पावर का बटन, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको मिल जाता है साइड में पावर के बटन के अंदर ही। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है, आईआर ब्लास्टर मिल जाता है जिससे आपका एमआई रिमोट काम करता है, टीवी वगैरह आप इससे चला सकते हैं। हेडफोन जैक भी दिया गया है और इसमें आपको ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स मिल जाते हैं। तो इसके अंदर आपको स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं। एंड्रॉइड का टेन वर्जन मिल जाता है, अगर इलेवन होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। बाकी दोस्तों बात करें रैम और स्टोरेज को लेकर तो ग्यारह हज़ार में अगर आप इसको लेते हैं तो आपको मिलती है छः जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। लेकिन अगर आप बारह हज़ार में लेते हैं तो बारह हज़ार में इसमें आपको वेरिएंट मिल जाता है जिसमें आपको दी गई है छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो एक हज़ार फ़र्क है रेट के अंदर और आपको चौंसठ जी बी स्टोरेज ज़्यादा मिल जाती है बारह हज़ार में। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो रैम और स्टोरेज वैसे इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया ही दी गई है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो बैटरी इसके अंदर आपको मिल जाती है छः हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप तो इसके अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसी के साथ मुझे इसमें वैसे छोटी सी एक कमी ये लगी, अगर डिस्प्ले के अंदर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होता तो काफ़ी बढ़िया रहता, क्योंकि इसके अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर 60 हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट मिलता है। वैसे यूज़ करने में ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगता है। बाकी अगर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होता, क्योंकि काफ़ी लेटेस्ट मोबाइल है ये, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी होती। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो इसके अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर। दोस्तों रेट के हिसाब से मुझे इसके अंदर प्रोसेसर नॉर्मल ही लगा। वैसे अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो वैसे इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया ही परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। लेकिन अगर आपको प्रोसेसर की वजह से ही मोबाइल लेना है तो ग्यारह, बारह, तेरह हज़ार के बजट में आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन्स भी देखने को मिल जाते हैं।
और ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर वाले। रेट के हिसाब से मुझे इसका प्रोसेसर नॉर्मल ही लगा। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं Poco M3 के अंदर ग्यारह हज़ार में या फिर बारह हज़ार में। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो इसमें कैसी है और आपको पोको पे भरोसा है या फिर नहीं। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। थोड़ा सा डिफरेंट डिज़ाइन है, इस तरीके से आपको कैमरे का मॉड्यूल देखने को नहीं मिलता ज़्यादातर स्मार्टफोन्स के अंदर। अच्छे डिज़ाइन के लिए आप ये मोबाइल ले सकते हैं अगर आपको इसका ये कलर पसंद आया हो। बाकी ये मोबाइल आपको और दूसरे कलर्स में भी मिल जाता है, आप दूसरे कलर्स भी देख सकते हैं। पर्सनली मुझे इसका डिज़ाइन अच्छा लगा क्योंकि काफ़ी डिफरेंट डिज़ाइन है इसका। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले बढ़िया चाहिए तो भी आप मोबाइल ले सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी, साइज़, डिज़ाइन तीनों चीज़ें काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है डिस्प्ले के कलर्स और ब्राइटनेस, वो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। तो अच्छे डिस्प्ले के लिए आप Poco M3 ले सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको बैटरी बढ़िया चाहिए तो बैटरी तो इसके अंदर आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दी गई है। अच्छी बैटरी के लिए आप ये मोबाइल खरीद सकते हैं। बाकी दोस्तों चार्जर भी अच्छा मिल जाता है फास्ट 18 what का, तो ये खूबी भी इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। इसी के साथ अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो कैमरे की परफॉर्मेंस भी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो ग्यारह हज़ार में आप इसका छः जी बी रैम चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज वाला वेरिएंट ले सकते हैं। बाकी सिर्फ एक हज़ार के फ़र्क में आप बारह हज़ार में छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी भी ले सकते हैं। तो स्टोरेज ही आपको ज़्यादा चाहिए तो आप बारह हज़ार वाला वेरिएंट भी ले सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर बढ़िया चाहिए तो प्रोसेसर मुझे इस मोबाइल के अंदर रेट के हिसाब से नॉर्मल ही लगा। अगर आपको प्रोसेसर की वजह से ही मोबाइल लेना है तो आप कोई और सा स्मार्टफोन भी देख सकते हैं इस बजट के अंदर, और ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिल जाते हैं बारह तेरह हज़ार के आसपास, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। तो दोस्तों प्रोसेसर मुझे इस मोबाइल का रेट के हिसाब से नॉर्मल ही लगा। बाकी पाँच चीज़ें इसके अंदर बहुत अच्छी हैं, डिज़ाइन बहुत बढ़िया है, डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है, कैमरा अच्छा दिया गया है, बैटरी बहुत अच्छी मिल जाती है और रैम और स्टोरेज अच्छी दी गई है। पर्सनली दोस्तों मुझे ये मोबाइल वैसे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया क्योंकि कीमत के हिसाब से इसके अंदर आपको Features काफ़ी बढ़िया ही मिल जाते हैं। बस प्रोसेसर नॉर्मल दिया गया है क्योंकि दोस्तों परफेक्ट तो आपको कोई सा भी स्मार्टफोन नहीं मिलता, सबके अंदर कुछ ना कुछ कमियां होती ही हैं, तो प्रोसेसर को लेकर ये नॉर्मल है। बाकी चीज़ें इसके अंदर आपको बहुत बढ़िया दी गई हैं। आप बताइएगा दोस्तों फिर भी कमेंट करके आपको ये मोबाइल कैसा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा देगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। और अगर आप इसका कंपेरिजन देखना चाहते हैं किसी और मोबाइल के साथ तो वो चीज़ भी कमेंट करके बताइएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी पसंद की वीडियो जल्दी लेकर आने की। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।